आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is what are the distinguished character of kingdom fungi? Kingdom fungi का डिस्टिंग्विश कैरेक्टर हमें बताना है। Kingdom fungi की अगर हम बात करें तो इसके अंदर ऐसे लिविंग को प्लेस्ड किया गया है जो क्या होते हैं, यूकैरियोट्स होते हैं, यानी जिनका सेल पूरी तरीके से डिफाइंड होता है, nucleus and membrane bound cell organelles present होते हैं। अब यहाँ पर बात करें तो ऐसे यूकैरियोट्स इसमें प्लेस्ड करते हैं हम जो कि कैसे होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं। ओके, मल्टी सेलुलर होते हैं। कुछ ऐसे भी फंजाई होते हैं जो यूनिसेलुलर होते हैं। ओके, यानी कुछ ऐसे फंजाई भी होते हैं जो यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स होते हैं, जैसे कि ईस्ट। ओके, ईस्ट। अब यहाँ अगर हम फंजाई की बात करें तो फंजाई जो होते हैं इनमें हम कंसीडर करते हैं ईस्ट को। ओके, ऑल्सो हम इसमें कंसीडर करते हैं मशरूम्स को। ओके, कंसीडर करते हैं किसको, मशरूम्स को। एंड ऑल्सो हम यहाँ पर कंसीडर करते हैं मोल्ड्स को। ओके, तो ये हो गए कुछ एग्जाम्पल फंजाई के किंगडम के। अब यहाँ अगर हम बात करें तो इनमें क्या प्रेजेंट होता है, सेल वॉल। ओके, फंजाई के पास सेल वॉल प्रेजेंट होता है और इनका जो सेल वॉल है ये बना होता है किसका, काइटिन का। ओके, काइटिन का बना होता है। अब यहाँ अगर हम बात करें फंजाई की तो फंजाई में क्या होता है, ये क्या रखते हैं, हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है उन, इनका। Okay, heterotrophic mode of nutrition, यानी इनमें क्या होती है, लैक होती है किसकी, क्लोरोप्लास्ट की, या फिर क्लोरोफिल यहाँ पर नहीं पाया जाता, जिसकी वजह से ये फोटोसिंथेसिस प्रोसेस नहीं कर सकते और अपने न्यूट्रिशन के लिए ये डिपेंडेंट होते हैं किस पे, अदर्स पे। अब यहाँ अगर हम बात करें तो ये single celled and multi celled भी हो सकते हैं। सिंगल सेल्ड में हम ईस्ट को कंसीडर कर ले रहे हैं, मल्टी सेल्ड में हम मशरूम्स को कंसीडर कर ले रहे हैं। अब यहाँ अगर हम बात करें, जैसा कि हमने बताया काइटिन का बना हुआ सेल वॉल होता है इनका, जो कि क्या है, एक पॉलीसेकेराइड है। अब यहाँ अगर हम बात करेंगे इनकी कुछ और कैरेक्टर्स की, तो ये हमारे क्या होते हैं, नॉन वैस्कुलर होते हैं। ओके, ये कैसे होते हैं, नॉन वैस्कुलर होते हैं। ऑल्सो नॉन मोटाइल होते हैं। Okay, non vascular, non motile होते हैं एंड ये दूसरों से अपना न्यूट्रिशन प्राप्त करते हैं, यानी हेटेरोट्रॉपिक होते हैं। अब यहाँ इनका जो रिप्रोडक्शन होता है ये किससे होता है, स्पोर्स से होता है। ओके, स्पोर्स से इनका रिप्रोडक्शन होता है। अब यहाँ अगर हम बात करें तो इनकी जो न्यूक्लियाई होती है, ओके, इनकी जो न्यूक्लियाई होती है ये बहुत ही ज़्यादा स्मॉल होती है। ओके, फंजाई की बात हो रही है। ऑल्सो इनका जो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होता है ये सेक्सुअल भी होता है एंड ऑल्सो ये एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन करते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो कुछ फंजाई ऐसे होते हैं जो कि पैरासिटिक होते हैं। ओके, पैरासिटिक यानी ये इन्फेक्ट कर सकते हैं किसको, एनिमल्स को। ओके, एनिमल्स को एंड ऑल्सो ये इन्फेक्शन कॉज कर सकते हैं प्लांट्स में। ओके, अब यहाँ अगर हम कुछ एग्जाम्पल लें तो इनका एग्जाम्पल जैसा कि हमने बताया क्या क्या हो गए, ईस्ट हो गए जिसका यूज़ हम फर्मेंटेशन प्रोसेस में करते हैं, एंड ऑल्सो क्या हो गया, मशरूम हो गया जिनका यूज़ हम खाने में करते हैं। ओके, तो ये हो गया कुछ कैरेक्टर kingdom fungi के।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।